नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप phonepe में upi pin set करो और यहां पर दोस्तों ये वाला एरर आता है unable to set upi pin, तो इसको हम कैसे सही करेंगे आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बस इस video को आपको कंप्लीट देखना है, video को स्किप नहीं करना। अगर video को स्किप करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पर जो phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने phonepe ऐप ओपन किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर अपनी प्रोफाइल पे Click करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी आपका बैंक अकाउंट है, ठीक है, जो भी इसमें लगा हुआ है ऑलरेडी, उस पर आपको Click करना है। और दोस्तों अगर आपका यहाँ पर बैंक कोई भी लगा हुआ नहीं है तो आपको क्या करना वो भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको इस तरीके से अनलिंक करना है और अगर आपका कोई भी बैंक नहीं लगा हुआ तो आपको यहाँ पर इस पर Click करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैंक का नाम आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा, जो भी बैंक है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे जो ऊपर नंबर आपको दिख रहा होगा, जैसे कि आप देख सकते हो, यही नंबर लगा होना चाहिए उस बैंक में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो मेरा नंबर है ये बैंक ऑफ बड़ौदा के जिस अकाउंट से लिंक होगा उसका डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो इसका डिटेल आ चुका है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे एक ऑप्शन मिलता है रीसेट पिन। आपके केस में हो सकता है कि कुछ इस तरीके से ये ओपन हो, जैसे ही आपका नंबर वेरीफाई हो जाता है उसके बाद। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने कार्ड का डिटेल डालना है, यानी आपके पास जो एटीएम कार्ड है उसमें जो डिटेल है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो लास्ट के आपको सिक्स डिजिट आपसे डालने के लिए बोला जा रहा है, तो ये आपके डेबिट कार्ड में आपको मिल जाएंगे यहाँ पे लास्ट में। जैसे कि यहाँ पर एक मैं फ़ोटो ले लेता हूँ और इसके मदद से आपको समझाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है जो हमारा जो डेबिट कार्ड का जो नंबर है, जो एटीएम कार्ड का नंबर है, उसके जो लास्ट के जो सिक्स डिजिट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, तीन से लेकर यहाँ पर आप देख सकते हो आठ तक, ये वाला जो नंबर है ये आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर ये डाल के दिखाता हूँ कुछ इस तरीके से, और अभी जो मेरा ओरिजिनल वाला वो मैं बाद में डाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ समझा रहा हूँ यहाँ पे किस तरीके से डालना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये मैंने सिक्स डिजिट डाल दिए, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है आपका जो कार्ड है वो एक्सपायर कब होगा, यहाँ पर उसका मंथ और ईयर डालना है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे इस कार्ड का जो एक्सपायरी मंथ और ईयर जो है इसमें दोस्तों जीरो जीरो कर रखा है, ठीक है। और यहाँ पर आपको डालना होगा कुछ इस तरीके से। मान लीजिए आपके केस में यहाँ पर पाँच हो सकता है, जैसे मई हुआ, और अगर जनवरी है तो यहाँ पर एक रहेगा इस तरीके से पहला महीना, जो भी महीना है जिस भी महीने में एक्सपायर होगा वो आपको डालना होगा। और अभी जैसे मेरे केस में क्या है यहाँ पे जीरो जीरो लिखा हुआ था तो यहाँ पर मैं जीरो ही लिख देता हूँ, ठीक है। और अब आपको साल यहाँ पे डालना होगा, अट्ठाईस हो सकता है इस तरीके से, या फिर चौबीस होगा, या पच्चीस छब्बीस, इस तरीके से जो भी है वो आपको यहाँ पे डाल देना होगा। अभी जैसे यहाँ पे जीरो जीरो था, मैंने जीरो जीरो डाला और यहाँ पे प्रोसीड का बटन आ जाता है। अब मैं इस पर Click करूँगा तो यहाँ पे दोस्तों अभी ये मेरा कार्ड का डिटेल गलत पड़ा हुआ तो इसलिए यहाँ पर रॉन्ग बताएगा। तो चलिए मैं सही डिटेल यहाँ पे फटाफट से मैं अपने कार्ड का डिटेल यहाँ पे डाल देता हूँ।
जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने सही डिटेल डाल दी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके बैंक के द्वारा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिससे आपने अभी phonepe अकाउंट बना रखा है वही आपको यहाँ पर ओटीपी देख करके डाल देना जो आपको ओटीपी यहाँ पर आता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मेरे को जो ओटीपी आया हुआ है वो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ कुछ इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों इस सही वाले निशान पे आपको क्लिक करना है। फिर फोर डिजिट का आपको यहाँ पर upi pin set करना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं upi pin डाल लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर upi pin आपको दो बार डालना होता है। एक बार जैसे मैंने डाला उसके बाद यहाँ पे सही निशान पे क्लिक किया तो अभी मेरे से दोबारा यहाँ पर बोल रहा है upi pin डालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैं अपना जो upi pin है वो दोबारा से डाल देता हूँ। अब जैसे यहाँ पर एक मैंने एक डिजिट छोड़ा है वो मैं यहाँ पे डालता हूँ जैसे, उसके बाद यहाँ पर राइट वाले ऑप्शन पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ सही वाले पे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरे एटीएम कार्ड का डिटेल आ जाता है और यहाँ पे दोस्तों लिख के आ चुका है upi pin successfully set. और दोस्तों यहाँ पर हम डन कर देते हैं। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ, बैक आ जाता हूँ। और बाकी आपको दोस्तों अभी थोड़ी देर में एक मैसेज भी आ जाएगा कि आपका जो upi pin है वो सेट हो गया और आप ये जो upi pin है ये किसी और के साथ शेयर मत करना है, ऐसा करके आपको एक मैसेज आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों चलिए यहाँ पे चेक बैलेंस पे मैं क्लिक करके आपको यहाँ पे चेक करा देता हूँ कि जो मेरा upi pin है वो अभी सेट हुआ है या फिर नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बैक करता हूँ, दोबारा से क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर अभी ये थोड़ा एप्लीकेशन में दिक्कत हो रहा है, तो चलिए इसको मैं दोबारा दोबारा से क्लोज़ करने के बाद दोबारा इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे जैसे ये फ़ोन पे हमारा रहा, इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों मैं चेक बैलेंस पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद जैसे ये मैंने बैंक ऑफ बड़ौदा में upi pin set किया और यहाँ पर मैं अपना upi pin डाल देता हूँ। अब जो लास्ट वाला है वो मैं यहाँ पे डिजिट डालता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सही वाले निशान पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर हम देखते हैं कि अभी हमारा जो है upi pin सही हुआ या फिर नहीं। जैसा कि आप देख सकते हो ये हमारा upi pin सही हो चुका है और यहाँ पर जो मेरा बैलेंस भी शो हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी सही नहीं हुआ है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।